इंडियन विजन को मैं दाद देता हूं, मैं सलाम पेश करता हूं।
चीन कितनी जगहों पे आप चीन को इस्तेमाल करेंगे?
खुद जा रहा है वो G20 में, हमें नहीं लेके जा रहा।
आज आप लावारिस हैं।
G20 में हमने तो जाना नहीं।
जय हिंद दोस्तों, modi days में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज Pak media रो रहा है कैसे G20 में पाकिस्तान को चीन ने इनवाइट नहीं किया और G20 में पाकिस्तान को इनवाइट और कोई देश नहीं करने वाला था, और चीन जो पाकिस्तान का सबसे अच्छा दोस्त है उसने भी पाकिस्तान को G20 में इनवाइट करने से मना कर दिया। तो इस पे PakistaniMedia बहुत ही ज़्यादा रो रहा है और Pak media ये भी कह रहा है कि G20 में putin ने इशारा दिया है कि वो आएंगे। तो ये भारत की एक बहुत ही बड़ी कामयाबी है और पहली बार G20 में यूक्रेन हमले के बाद putin भारत आ रहे हैं। तो इससे पता चलता है कि भारत और रशिया के रिश्ते कितने मजबूत है। तो Pak media आज इस पे बात कर रहे हैं। दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही मजेदार है, तो इसे आप पूरा जरूर देखिएगा। तो चलिए और इंतजार न करके वीडियो देखते हैं।
इंडियन विजन को मैं दाद देता हूं, मैं सलाम पेश करता हूं।
आप के रिलेशनशिप चंद ममालिक के साथ जरूरी है आपके सर्वाइवल के लिए, जिसमें भारत नंबर वन पे है, दूसरे पे अफगानिस्तान है, तीसरा ईरान है, चौथा china है। आपके फ्यूचर में आगे बढ़ने के लिए इनके साथ रिलेशनशिप नॉर्मल होना अशद जरूरी है, लेकिन वो तब होता है अगर आप, आप नेशनलिस्ट हो।
हम बढ़ के ही मारते हैं, चीप प्राइस पे हमें ऑयल दे दो, हमें तेल दे दो, हमारे पास खैर कोई मैकेनिज्म भी नहीं है। देखते हैं जून की बात की गई थी शायद, ये बात कुछ ऐसी की गई थी कि इस महीने तक जो है हमें वहाँ से हो जाएगा। अच्छा, उन्होंने तो साफ कह दिया कि भाई ये सिर्फ बातचीत हुई है, अभी जो कुछ ऐसा नहीं है, लेकिन ये बात कही जा रही है, वीट की बात की जा रही है और ऑयल की। देखते हैं, वो तो एक अलग किस्सा है, हमारे जो किस्से हैं वो तो मसाइल और भी इतने दूर दूर तक फैले हुए हैं, पहले वो तो हल हो जाए।
<clears throat> अब आप मुझे बताएं ना कि ये जो अब चीन कितनी जगहों पे आप चीन को इस्तेमाल करेंगे, और ये चीन का जो मैंने रेफरेंस दिया वो इसलिए दिया चूँकि चीन वाहिद मुल्क है जो इन्फ्लुएंस रखता है यूनाइटेड नेशन के कॉरिडोर्स में या उसकी इन रोड्स में, तो वो ज़ाहिर है किसी तरीके से एक डिस्टर्बिंग फैक्टर बन सकता था india के लिए, जो नहीं बनेगा।
फरवरी 2023 के अंदर सबसे ज़्यादा ऑयल मॉस्को से दिल्ली में रिकॉर्ड किया। अच्छा। और दिल्ली तीसरा सबसे बड़ा शहर है पूरे दुनिया में जो मॉस्को से ऑयल इंपोर्ट करता है, क्रूड ऑयल।
आपकी तवज्जो कौमी, आप पाकिस्तान के बारे में फैसले करें, और अगर फैसले अपने ज़ातियात के मामले में हों और लूट के दुबई, लंदन, टोरंटो जाना हो तो फिर ये डिसीजन कौ-, कौन लेगा? आज आज आप लावारिस हैं।
G20 में हमने तो जाना नहीं, अपनी क्या बात करें, यानी मुझे याद आ गया एकदम। फिर अब देखिए, मैं ये कहूँगी कि हमें ना तारीफ़ करनी चाहिए।
अपने लोगों की, इतना काम करते हैं, इतना काम करते हैं कि उन्होंने कहा है कि कमिटमेंट्स और जो उनकी मीटिंग्स हैं उनकी वजह से वो इतनी बड़ी मीटिंग में नहीं जा पा रहे, उन्होंने मिस कर दी, वो स्किप कर दिया। काम, इतना काम करते हैं हमारे जजेस। बाकी तो पूरी दुनिया काम ही नहीं करती, वेले बैठे हुए हैं, फारिग हैं, मतलब कि मक्खियाँ मार रहे हैं बैठे, कोई काम ही नहीं उनके। सारे उन दूसरे कंट्रीज़ जो वहाँ पे पहुँचे हैं, उनके सुप्रीम कोर्ट्स के जितने भी जजेस जो भी हैं वो सब किसी काम में नकारा भी, क्योंकि देखिए उन्होंने टाइम निकाल लिया, फारिग बैठे हुए थे, उन्हें चाहे कॉल और तो कुछ करना नहीं, चलो वहीं पर चले जाते हैं उठ के। हाँ, और हमें इतना काम है, हमने कहा भाई हमें तो काम बड़ा है, हम कैसे छोड़ के आए वहाँ पर, हम नहीं गए। ठीक है, ये तो एक अलग किस्सा है। तो G20 की जब बात करें तो इस तरह की बातें तो निकलती हैं ना।
डॉलर के मुकाबले में और रशिया को सामने रख के डॉलर को भी डिच कर दिया, अमेरिका को भी डिच कर दिया।
अच्छा।
अब देखें फरवरी के अंदर जब रिकॉर्ड तेल इंडिया आया तो उन्होंने ये नहीं कहा कि we will pay you in dollars, India ने कहा कि हम इंडियन रुपी में पे करेंगे। तो इंडियन रुपी में इतना पे किया, इतना पे किया कि इराक और सऊदी अरब ने भी इतना पे नहीं किया जितना इंडिया ने रशिया को पे किया तेल के मुकाबले में। तो ऑलरेडी वो एक इमेज बना चुके होंगे इंडियन रुपीस को लेके, तो हम भी डॉलर को साइड पे रखेंगे क्योंकि उससे हमें भी नुकसान है। जितना डॉलर बढ़ता जाएगा रुपीस वैल्यू इतनी डी वैल्यू होती जाएगी रुपी की वैल्यू, तो इससे हमें नुकसान है। तो why we are preferring dollar, हम भी कोशिश करें इंडियन रुपी में।
चीन अब इस तरह की मैं समझता हूँ कि पॉलिसीज़ को कंटिन्यू रखने के लिए तैयार है, चूँकि चीन के अपने अब रिजर्वेशंस पाकिस्तान के बारे में बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही, जैसा कि हम सब देखते हैं सी पैक के हवाले से जो हुआ है।
हाँ, चाइना ने जो है वो करवा दिया ईरान और सऊदी अरेबिया के बीच रिजम्पशन उनके ताल्लुकात का, इंडिया और पाकिस्तान के बीच नहीं वो करवा सकता। हाँ, खुद जा रहा है वो G20 में, हमें नहीं लेके जा रहा और हमें नहीं कह रहा कि तुम तुम लोग भी ट्रेड शुरू कर लो, ये कहाँ पे पहुँच गए हो कुछ नहीं नहीं, वो उसके अपने बेनिफिट्स, अपने मफाद, हर कंट्री के अपने हैं। तो ये तो बस आप लगे रहे पीछे। खैर वो कहते थे पहले कि वो जो ये <laughs> ये जो है ना बरादराना ताल्लुकात, वो कहा जाता था ना कि जो उम्मा है इसका जो है वो जो जिस रस्सी को हमने थामा हुआ है, ये ज़रा ध्यान से देखें, ये रस्सी नहीं है बल्कि, ठीक है, अब मैं छोड़े नहीं बोलती इसको। रशिया का G20 समिट में पहुंचना, प्रेसिडेंट पुतिन का, रशिया तो पहुंच ही रहा है, प्रेसिडेंट पुतिन का पहुंचना, उसमें हिस्सा लेना और बात करना वहाँ पर, और फिर जो वो बात करेंगे ना वो भी देखिएगा कि क्या बात होगी, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बड़ा है।
चलिए दोस्तों इस वीडियो पे बात करते हैं। तो Pak media ने सही कहा कि भारत ने दुनिया के आपत्ति के बावजूद रशिया से सस्ता तेल खरीदा क्योंकि भारत के इंटरेस्ट में था। और पाकिस्तान तो कह रहा था कि पाकिस्तान भी भारत की तरह रशिया से सस्ता ऑयल लेगा, और पाकिस्तान ने कहा था कि ये सस्ता ऑयल जनवरी में आना शुरू हो जाएगा, पर अभी तो मार्च हो गया और रशिया के ऑयल की बात वही पाकिस्तान करता भी नहीं है। तो इससे पता चलता है कि पाकिस्तान इस पे भी झूठ बोल रहा था।
और भारत की तरह सस्ता ऑयल रशिया से लेने की औकात पाकिस्तान की नहीं है और ना ही पाकिस्तान के पास पैसे है। तो इससे पता चलता है कि पाकिस्तान जो भारत की फॉरेन पॉलिसी कॉपी करने की कोशिश कर रहा था उसमें वो पूरी तरह से नाकाम हो गए हैं। और Pak media जो कह रहा है कि चीन ने G20 में पाकिस्तान को इनवाइट नहीं किया, तो चीन भी जानता है कि पाकिस्तान की औकात नहीं है G20 में आने की। पाकिस्तान की औकात तो G60 में आने के लायक नहीं है, तो G20 में कैसे आएंगे। तो इसीलिए चीन जो पाकिस्तान का सबसे अच्छा दोस्त है, उन्होंने भी पाकिस्तान को मना कर दिया G20 में इनवाइट करने के लिए, क्योंकि चीन को भी पता है कि पाकिस्तान G20 में आके करेगा क्या। G20 में आके भी पाकिस्तान दुनिया से भीख मांगेगा और उससे चीन का ही नाम बदनाम होगा और लोग सोचेंगे कि चीन की वजह से अब हमें इस भिखारी को कुछ पैसे भीख में देने होंगे। तो इसीलिए मुझे लगता है कि चीन ने पाकिस्तान को इनवाइट करने से मना कर दिया। और आखिर में मैं ये कहूँगा कि putin ने इशारा दिया है कि G20 में जो भारत में हो रहा है उसमें वो आएंगे, तो ये भारत की बहुत ही बड़ी कामयाबी है कि यूक्रेन के बाद G20 में या G7 में, G7 में वैसे भी रशिया नहीं है, पर G20 में भी उनके ना आने की ज़रा आसार थे। पर भारत की डिप्लोमेसी इतनी अच्छी है कि अब putin ने कम से कम इशारा दिया कि वो G20 में आएंगे, तो ये भारत की बहुत ही बड़ी कामयाबी है और ये भारत का इन्फ्लुएंस दिखाता है रशिया के ऊपर। तो चलिए देखते हैं कि फ्यूचर में क्या होता है। दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.